रानी तलाप पार्व में फैला चारों तरफ खुला करेंट का तार पार्व प्रबंदन को इनतजार है एक बड़ी धुरगड़ना का रानी तलाब के बगल में एक शांदार तलाब है पार्क है तलाब का अपना एक अतिहासिक महत्त है तलाब के बगल में मा की एक भवित प्रितिमा है जिसके दर्शन करने हजारों की तादाद में लोग पहुँचते हैं अतिहासिक मंदिर है इसी बात को ध्यान में रखते जब भक्त जन्मा के दर्शन करने आएंगे तो कुछ समय सुकून के दो पल बिताने के लिए यहां पर बैठेंगे लेकिन बारिस के मौसम में पार की देखबाल कर रहे ठेकेदारों ने बिजली का तार चारों और फैला दिया इन तारों को खुला छोड़ दिया गया है शायद इंतजार है किसी अपरी वारदात का हम आपको बता दें अभी कुछ दिन पूर भी इस तलाब में काफी मात्रा में मशलियां मरी पाई गई थी जिसको लेकर प्रसासन ने काफी गंबीरता दिखाई थी कमिशनर रीवा, डक्टर अशोक कुमार भारगो भी मौके पर पहुँच गए थे इसके बाद ठेकेदार और उसके गुर के जरभी भाइबित नजर नहीं आ रहे है शायद उनको लगता है उनका कोई कुछ नहीं बिगार सकता होना तो यह चाहिए, ठेकेदार दारा खुले तारों को बंद करना चाहिए जिससे कोई अपरी वारदात नहोँ हजारों लोग मा के दर्शन करने के बाद पार्क में सुकून के दो पल बिताने के साथ सुबह हिसाम काफी तादाद में यहां पर टहले भी आते हैं, इस बारे में हमने मा के बुजारी से बात की, इस बारे में उनसे बहतर कोई नहीं बता सकता था, वह यहां पर काफी समय बिताते हैं, आईए सुनते उनका क्या कहना हाँ, प्रधान को जारी पंदित दिविट साथ महराजी, मैं रानी तलाव का प्रधान के जाई हूँ, आठ तुदी सिलिवित के जो मा के चर्णों के सेवा हमारे पुरगा जवाला की जई, और आज में ही जो भी ठूठी-फूठी हो जा ज़ती है, वहीं मा के चर्णों में समर्फिक करते और आराध्मा करता हूँ, अब इसके आगे जो हो तो चर्णों में राली तलाव में जो है, तो यह तो प्रधम ठेकेदारी जलती है, जो कि उसको सासन को हर समय जो रोज के अनुसा सूचना करना चाहिए, बताना चाहिए, वह यह दिक्त है, यह गवड़ी है वह गवड़ी को प्रसासन दर उसको सुभार कराए जाए, लेकिन इसको तो हम यहीं मान के चल देगे, तो ठेकेदार की लाफर वाही है, तो ठेकेदार पर इसका और प्रसासन को दो सूचित किया जाए कर देकेदार कि लाफर यह यवड़ी है